इस वीडियो में हम दो ऐसे वैज्ञानिकों के बारे में बात करने जा रहे हैं जो जिनका बायोटेक्नोलॉजी में और मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में बहुत ही बड़ा योगदान है। अभी जो आप सामने ये जो फोटोग्राफ देख रहे हैं, ये कैरी बी मुलिस नाम के वैज्ञानिक की है। ये वो वैज्ञानिक हैं जिन्होंने पीसीआर रिएक्शन को सबसे पहले कंसेप्चुअलाइज किया था। आ, या हम ये मान सकते हैं कि पीसीआर रिएक्शन जो है वो Kary Mullis की ही then है। बहुत ही दुखद बात है कि पिछले आ, साल 2019 में ही अगस्त महीने में इनकी डेथ हुई है। आ, और काफ़ी बड़े बड़े वैज्ञानिक माने जाते हैं। 1993 में उन्नीस सौ तिरानवे में इनको इसी खोज के लिए रसायन विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल प्राइज़ से सम्मानित किया गया। तो Kary B Mullis आप याद रखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है। हर बायोटेक्नोलॉजी वाले बच्चे को ध्यान में होना चाहिए। सीटस कॉरपोरेशन में काम करते हुए, सीटस कॉरपोरेशन एक प्राइवेट कंपनी है जहाँ पर ये वैज्ञानिक के रूप में काम करते थे और वहाँ पर काम करते हुए इनको पीसीआर का आइडिया आया और पीसीआर के आइडिया आने के बाद में इन्होंने उसको वापस टेक्निक में ढाला और किस किस प्रकार से ये तकनीक पॉपुलराइज हुई है, ये हम सब लोग जानते हैं कि ये ऐसी तकनीक है जो इतनी यूनिवर्सल है जिसके बिना कोई भी मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का एक्सपेरिमेंट आज की डेट में हम कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। तो कैरी बी मुलिस की फ़ोटोग्राफ है, अमेरिकन बायोकेमिस्ट हैं, ये आप ध्यान रखें, अमेरिकन वैज्ञानिक हैं और पीसीआर के खोजकर्ता हैं। ये जो फोटोग्राफ आप देख रहे हैं ये दूसरे वैज्ञानिक की है, इनका नाम है Alec Jeffrey. ये भी बहुत आ, लेकिन ये अच्छी बात है कि ये अभी जीवित हैं और यूनिवर्सिटी ऑफ लेसेस्टर ब्रिटेन में है, ग्रेट ब्रिटेन में, वहाँ पर अभी भी कार्यरत हैं। इनका जो योगदान है वो ये है कि इन्होंने डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की डिस्कवरी की है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग एक बहुत ही पॉपुलराइज्ड टेक्निक है जो फॉरेंसिक साइंस में, पैटर्निटी टेस्टिंग में, क्राइम इन्वेस्टिगेशन में या प्लांट या एनिमल जीनोटाइपिंग में यूज़ होती है। इसको बहुत वाइडली यूज़ करते हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि आज से जो आज हम जो वर्तमान में जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग यूज़ कर रहे हैं वो पीसीआर बेस्ड हो गई है, यानी कि Kary Mullis ने जो खोजा था वो Alec Jeffrey की टेक्निक में इनकॉर्पोरेट हो गया है। जिस समय Alec Jeffrey ने डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की खोज की थी उस समय तक पीसीआर तकनीक हमारे खोज में नहीं आई थी। तो उस समय इन्होंने जो टेक्निक दी थी वो सदर्न ब्लॉटिंग पर आधारित थी। सदर्न ब्लॉटिंग क्या होती है अपन आगे बात करेंगे। तो सदर्न ब्लॉटिंग पर आधारित थी, लेकिन उस चीज़ को रिवोल्यूशनराइज कर दिया है पीसीआर ने। तो Alec Jeffrey हैं, इनको नोबेल प्राइज़ नहीं मिला हुआ है, लेकिन इनको एक बहुत ही प्रेस्टिजियस कॉपले मेडल मिला हुआ है। कॉपले मेडल जो है आपने नाम सुना होगा कि ब्रिटेन की रॉयल सोसाइटी है, तो रॉयल सोसाइटी के फेलो हैं ये, रॉयल सोसाइटी के मेंबर हैं, एफआरएस हैं जिसको बोलते हैं फेलो ऑफ रॉयल सोसाइटी। तो एफआरएस होने के साथ ही ये रॉयल सोसाइटी के साल 2014 के कॉपले मेडल के भी विजेता है, जो कि इक्विवेलेंट टू आप ये मान सकते हैं कि नोबेल प्राइज़ ही है। तो काफ़ी फेमस वैज्ञानिक हैं, जीवित हैं, ब्रिटेन के इंग्लिश साइंटिस्ट हैं और इन्होंने डीएनए फिंगरप्रिंटिंग या कहें या डीएनए प्रोफाइलिंग करें, उसकी डिस्कवरी की थी। अब आप ध्यान, ये चीज़ आप अवश्य ध्यान रखें कि ये दोनों टेक्निक अब मिल गई हैं। अब जो वर्तमान में हम जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग करते हैं वो पीसीआर बेस्ड होती है। जो ओरिजिनल जो Alec Jeffrey ने इन्होंने सुझाई थी वो पीसीआर बेस्ड नहीं थी। तो अपन आगे आने वाले कुछ वीडियोस में अपन डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की बात करेंगे। तब तक आप वीडियो देखते रहें और जुड़े रहें। Thank you.